तो चलिए आज हम बहुत ही टेस्टी आलू पत्ता गोभी और हरी प्याज की सब्ज़ी बनाते हैं। उसके लिए मैंने पत्ता गोभी को पहले ही काट के धो लिया था। आलू को भी हमने अच्छे से छील के धो लिया था। आलू को हम पतले पतले और छोटे छोटे पीस में काटेंगे। आप लोग से रिक्वेस्ट है, यदि आज की वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल Ramrati ki rasoi ko jarur सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के कोई पैसे नहीं लगते, बिल्कुल फ्री होता है। आलू को हमें इतने ही पतले आकार में काटना है। सारे आलू को हमने काट के तैयार कर लिया है। प्याज को भी मैंने अच्छे से छील के धो लिया था। इसे भी हमें छोटे और पतले पीस में काट लेना है। ये सब्ज़ी इतना टेस्टी लगता है कि घर में आप जब एक बार बनाएँगे तो बार-बार इसे खाने की डिमांड करेंगे सभी लोग। सारे प्याज को भी हमने काट के तैयार कर लिया है। गैस पे हमने कढ़ाई चढ़ा लिया है। इसमें हम चार चम्मच तेल डालेंगे। मैं सरसों तेल डाल रही हूँ, आप जो तेल खाते हैं वही तेल डालें। आधा चम्मच जीरा डाल लें, दो हरी मिर्च और थोड़े से लहसुन अदरक को मैंने छोटे पीस में काट लिया है। इसे अच्छे से भून लें। दो मिनट के बाद इसमें आलू को डाल लें। आलू को भी हमें छः से सात मिनट तक धीमी आंच पे भून लेना है। आलू हमारे अच्छे से भून चुके हैं। अब इसमें हम प्याज को डाल लेते हैं। प्याज को भी हमें चार से पाँच मिनट आलू के साथ भून लेना है। प्याज भी हमारे अच्छे से भून चुके हैं। अब इसमें हम पत्ता गोभी को डाल लेंगे और फिर से हम आलू, प्याज और पत्ता गोभी को पाँच मिनट धीमी आंच पे भून लेंगे। ये सब्जी एक बार आप जब घर में बनाएँगे तो सभी लोग दो रोटी की जगह चार रोटी खाएँगे। ये सब्जी इतना टेस्टी होता है। अब चलिए इसमें हम मसाले डाल लेते हैं। स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला। सब्जियों के साथ मसालों को भी हम दो मिनट धीमी आंच पे भून लेंगे ताकि मसालों का कच्चापन खत्म हो जाए। आप इसे बच्चे के लंच बॉक्स में दे सकते हैं। इसमें सारी हरी सब्जियां हैं। मसाले अच्छे से भूनने के बाद अब इसे हम ढक ढक के दस मिनट के लिए पका लेंगे जब तक हमारी सब्जी सॉफ्ट ना हो जाए। बीच बीच में हर एक दो से तीन मिनट पे हम इसे चलाते रहेंगे ताकि हमारी जो सब्जी है जले ना। फिर से इसे हम ढक देते हैं। दस मिनट बाद इसे हम चेक कर लेंगे। देखिए सब्जी हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। तो चलिए इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं।
हमारी सब्ज़ी देखने में ही इतनी अच्छी है तो खाने में कितनी अच्छी लगेगी। तो इस recipe को एक बार आप ज़रूर try करें और यदि हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और कमेंट में ज़रूर बताएँ ये सब्ज़ी कैसी लगी।